Circle के ऊपर बात कर रहे थे, कुछ चीजें हमने वोकैबुलरी डेवलप कर ली थी, Circle की वोकैबुलरी डेवलप कर ली थी। Radius is the distance from centre till the boundary of the circle. Boundary, circular boundary is known as circumference. Circular boundary is known as circumference. ठीक है, सेंटर वाले पॉइंट को ओरिजिन कहते थे, ओ से रिप्रेजेंट करते हैं। सेंटर से बाउंड्री तक का फासला रेडियस कहलाता है। बाउंड्री, एक बाउंड्री का दूसरी बाउंड्री तक फासला स्ट्रेट लाइन के जरिए कॉर्ड कहलाती है। अगर वही कॉर्ड सेंटर से गुजरे तो क्या कहलाती है? डायामीटर कहलाती है। अगर वही कॉर्ड सेंटर से गुजरे तो क्या कहलाती है? डायामीटर कहलाती है। ठीक है ये बात के नहीं? <clears throat> इस पॉइंट को हम कहते हैं हमारा सेंटर। इस पूरे सर्कल की तरफ देखा जाए तो इसमें दो चीजें एसोसिएटेड हैं इस वक्त, एक है एरिया और एक है इसका सरकमफेरेंस। जो इसका एरिया है it is pi r square, pi r square is the area. Circumference का फॉर्मूला है टू पाई आर, या इस टू और आर को अगर हम as a one group consider करें तो पाई डी भी कहा जाता है। इसका फॉर्मूला या क्या हो सकता है बच्चों? पाई टू पाई डी नहीं, टू are तो वैसे ही डी बन जाएगा ना, तो टू are की जगह डी सब्सटीट्यूट होगा तो पाई डी बन जाएगा। ठीक है, क्या बन जाएगा? पाई डी बन जाएगा। और सर्कल में एंगल कितना है ये पूरे का पूरा? टोटल कितना एंगल होता है ये? 360 डिग्रीज को कवर कर रहा होता है। इसी के अगर मैं ऑप्शन इस तरह से लूं, यह उसका सेंटर है और सिर्फ ये वाला पार्ट कंसीडर किया जाए, इस पार्ट को कहा जाएगा ये उसका ओ है, ऊपर वाले पार्ट को कहा जाएगा सेमी या हाफ सर्कल कहा जाएगा, सेमी या हाफ सर्कल कहा जाएगा। अब इसमें एंगल्स भी कितने होंगे यहां से यहां तक? 180 डिग्रीज होंगे। जितने भी फॉर्मूलाज हैं वो सारे के सारे डिवाइडेड बाय टू हो जाएंगे, क्योंकि आपने उस सर्कल को दो इक्वल हिस्सों में काट दिया, एंगल के हिसाब से भी, एरिया के हिसाब से भी, सरकमफेरेंस के हिसाब से भी। तो जब एरिया की बात करेंगे तो एरिया इसका हो जाएगा two pi, sorry pi r square divided by two हो जाएगा, डिवाइडेड बाय टू हो जाएगा। और जब आप सरकमफेरेंस की बात करेंगे, और जब आप सरकमफेरेंस की बात करेंगे तो सरकमफेरेंस में टू पाई आर, वही पूरे सर्कल का सरकमफेरेंस होता है, तो ये डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। अब ये डेरिवेशन है, ये मेमोराइजेशन नहीं है, ये डेरिवेशन है। ये दोनों फॉर्मूलाज आपको सिर्फ क्या करने हैं, ये मेमोराइज करने हैं, बाकी डिराइव होंगे सारे, देखना डिराइव होंगे। अब मैं शेप्स चेंज करता रहूंगा, न्यू फॉर्मूलाज अब डिराइव हो रहे हैं। जैसे मैंने कल कहा था लास्ट लेक्चर के अंदर कि कम से कम चीजें याद करेंगे, ज्यादा चीजें डिराइव करना आपको आनी चाहिए। रटा लगाना चाहते हैं, हिफ्ज करना चाहते हैं तो आपकी अपनी मर्जी है, ठीक है। तो शेप चेंज आती है एग्जाम्स में, तो न्यू शेप का डिराइव फार्मूला आपके काम आना चाहिए, न्यू शेप का, का फार्मूला डिराइव करना आपको आना चाहिए, ठीक है ना। ये हो गया पाई आर स्क्वायर। बेसिक से कहानी शुरू कर रहे हैं, कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ लेके जाऊंगा अभी आपको मैं, ठीक है, आज की क्लास में। तो ये टू और टू आपस में क्या हो जाएगा, मैथमेटिकली कैंसिल आउट, और असल फॉर्मूला कौन सा इस्तेमाल करेंगे फिर, पाई आर इस्तेमाल करेंगे। याद करने की जरूरत नहीं है, याद करने की जरूरत नहीं है, ये वैसे डिराइव करना आपको आना चाहिए। फिर या तो दूसरा ऑप्शन इसका क्या हो सकता था, पाई डी था तो ये होगा पाई डी डिवाइडेड बाय टू भी कह सकते हैं। बात समझ आ रही है कि नहीं? ये दोनों फॉर्मूलाज क्या हैं, ये सेम फॉर्मूलाज हैं। दोनों फॉर्मूलाज क्या हैं, सेम फॉर्मूलाज हैं। ये आर की दुनिया का फॉर्मूला है और ये डी की दुनिया का फॉर्मूला है। यानी जनरल फॉर्मूला से सरकमफेरेंस का पाई डी, हाफ सरकमफेरेंस या सेमी सर्कल का सरकमफेरेंस हो जाएगा पाई डी डिवाइडेड बाय टू हो जाएगा, पाई डी डिवाइडेड बाय टू हो जाएगा। बात समझ आ रही है सारों को कि नहीं? तो ये हमारे इसका सर्कल का फॉर्मूला हो गया। अब मैं तीसरे ऑप्शन की तरफ जाता हूं, that is even इससे भी, इसका भी हाफ। ये है हमारे पास सेंटर, ये हमने दो इक्वल पार्ट्स में काटा, इसको मजीद कितने पार्ट्स में काट दें, अगर हम एक और पार्ट में काट दें तो ये जो एक पार्ट है ये कितने डिग्रीज का होगा, ये वाला पार्ट जिसको मैं क्या कर लेता हूं यहां पर शेड कर लेता हूं, ये वाला पार्ट कितने डिग्रीज का होगा बच्चों, समझ आ रहा है कि नहीं? कितने डिग्रीज का होगा ये? 90 डिग्रीज का होगा। कितने डिग्रीज का? 90 डिग्रीज का। तो इसमें सरकमफेरेंस वाला सिर्फ ये वाला पार्ट कंसीडर किया जाएगा क्योंकि it is the circular part. Clear हो रही है मेरी बात के नहीं? तो इसमें जब एरिया की तरफ आएंगे तो एरिया क्या होगा पूरे सर्कल का। अब ये कितना हिस्सा है, एक चौथाई हिस्सा, वन फोर्थ हिस्सा, अंग्रेजी में बोले तो क्वार्टर हिस्सा, यस और नो। तो इसको क्या बोलेंगे हम, ये वन फोर्थ या वन बाय फोर्थ या क्वार्टर, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जा सकते हैं इसके लिए। अब ये हर चीज जो सी है डिवाइडेड बाय फोर हो जाएगी। एंगल था 360, एंगल कितना था 360, इसका एंगल सेमी के केस में आया 360 डिवाइडेड बाय 2, तो कितना आया 180 डिग्री। इसके केस में कितना होगा, 360 था, divided by four, answer आएगा कितना? 90। समझ आ रही है कि नहीं? तो इसका एंगल कितना है बीच में? 90 डिग्री। निशानी है क्वार्टर सर्कल की कि सर्कल के चार इक्वल हिस्से बनेंगे तो एक हिस्सा 90 डिग्री कहलाएगा, एक हिस्से का एंगल 90 डिग्री होगा and it will be known as quarter of a circle या क्वार्टर सर्कल बोलेंगे उसको। समझ आ रही है? हाफ ऑफ अ सर्कल या सेमी सर्कल बोलते हैं। इसी तरह से क्वार्टर ऑफ अ सर्कल या क्वार्टर सर्कल बोलेंगे उसको। क्लियर हो रही है मेरी बात कि नहीं? तो एरिया क्या हो जाएगा इसका? आ, एरिया जनरल फॉर्मूला क्या था? पाई आर स्क्वायर। उसी को हम क्या करेंगे, वन फोर्थ था ना, तो ये जगह pi r square divided by pi r square divided by four हो जाएगा ये। जब हम सरकमफेरेंस की बात करेंगे, पूरा सर्कल का सरकमफेरेंस कितना था? टू पाई आर था। इसका क्वार्टर है ना, तो क्वार्टर क्या हो जाएगा? डिवाइडेड बाय फोर हो जाएगा, डिवाइडेड बाय फोर हो जाएगा। तो अब मैथमेटिकली टू और फोर आपस में क्या होंगे? कैंसिल आउट होंगे। ये इक्वेट होके किसके इक्वल बनेगा? पाई आर ओवर टू के इक्वल बनेगा, पाई आर ओवर टू के इक्वल बनेगा ये। सबको समझ आ रही है मेरी बात के नहीं? तो it will become pi r over two बन जाएगा। क्लियर है बच्चों? इसी को एक और अंदाज में भी अगर आप देखें, पाई डी वाला फॉर्मूला, पाई डी वाला भी ठीक था ना, पाई डी वाला फॉर्मूला भी क्या था? ठीक था फॉर अ फुल सर्कल, पूरे सर्कल के लिए। अगर आप सरकमफेरेंस बात करते हैं क्वार्टर सर्कल की, तो फॉर्मूला वही होगा, पूरे सर्कल का formula divided by, divided by four, divided by four. चूंकि इसमें वो कटिंग नहीं होती तो इसको एज इट इज छोड़ देंगे हम। समझ आ रही है? ये वाला और ये वाला, ये दोनों क्या है? ये दोनों फॉर्मूलाज क्या है? Same, they both will give you the same answer. Clear हो रही है मेरी बात के नहीं? क्लियर हो रही है मेरी बात? ये बात हम सब लोग जानते हैं कि डी किसके बराबर होता है। ये बात हम सारों को पहले से पता है कि डी किसके बराबर है? टू आर के बराबर है। सही है ना? कोई कंफ्यूजन वगैरह? अब आते हैं जरा डिफरेंट बात की तरफ। न्यू कॉन्सेप्ट है जी आज की क्लास का, दिस वन। अब इसके अंदर ये स्टिल सेंटर है, यहां तक तो बेसिक बुनियादी बातें स्टार्ट हो रही थी, यहां तक तो बुनियादी कॉन्सेप्ट चल रहे थे। एक फॉर्मूला याद किया, बाकी divide by two, divided by, मिसाल के तौर पे, अ, फोर, इस तरह से चल रहा था वो।
इन अदर वर्ड्स आप इसको ये कर रहे थे 90 डिग्री डिवाइडेड बाय 360 डिग्री, क्या आता था ये? वन बाय फोर, ऐसे ही आता था ना ये। यहां पे क्या आता था ये? 180 degree divided by 360 degree, answer क्या आता था ये? वन बाय टू हाफ आता था ये। 180 डिग्री डिवाइडेड बाय टोटल डिग्रीज, उससे आपको उसकी रेशियो पता चल जाती थी। यहाँ पे 90 डिग्रीज डिवाइडेड बाय 360 डिग्रीज, आपको इन डिग्रीज की या इस एंगल की रेशियो पता चल जाती थी कि सर्कल में ये कितना हिस्सा है, कितने फ्रैक्शंस हैं सर्कल में। जैसे हम लोग फ्रैक्शंस पढ़ते थे तो मैंने आपको एक एग्जांपल बताई थी, एग्जांपल लिख के दिखाई थी। मैंने कहा था ये एक डायग्राम है, इस डायग्राम में तीन इक्वल हिस्से बनाए हुए हैं, तो शेडेड हिस्से कितने हैं? आप कैसे जवाब देते थे? आप कहते थे one part is shaded out of कितने पार्ट्स? थ्री पार्ट्स। ऐसे कहते थे कि नहीं? One part is shaded out of three parts. यही काम मैं यहां पे एक्सप्लेन कर रहा हूं कि हम एंगल्स की दुनिया में जब जाते हैं तो 90 डिग्री डिवाइडेड बाय टोटल जितने भी डिग्रीज थे, टोटल जितने भी डिग्रीज थे, तो वो आंसर वन बाय फोर आता था हमारे पास। खैर, अब मैं एक सवाल चेंज करता हूं, कॉन्सेप्ट चेंज करता हूं। अब मैं किसकी बात करता हूं? इस तरह स्लाइस ऑफ अ सर्कल की बात करता हूं। किसकी बात करता हूं? Slice of a circle. पहले 360 degree full circle, 180 degree half circle, 90 degree उसका भी half. Now it is not a half और you know quarter, it is a slice of a circle. अब ये क्या है बच्चों? It is known as a slice of a circle, जो कभी भी याद रखें ना ये मैं इसको सेमी बोल रहा हूं फिलहाल, ना मैं इसको क्वार्टर बोल रहा हूं, because it is defined by a certain angle. It is defined by a certain angle. That angle no one knows how much is that angle. मिसाल के तौर पे this angle for example is x degrees. मिसाल के तौर पे this angle is how much? समझ आ रही है कि नहीं? Let's assume this angle is how much? X degrees. ठीक है बात कि नहीं? तो इस पार्ट को, इस चीज को हम लोग मैथ्स की दुनिया में कहते हैं, क्या बोलते हैं जी? सेक्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? सेक्टर। सेक्टर क्या है? It is slice of a slice of a circle. जैसे आप केक काटते हैं ना, दरमियान से जब आप काटेंगे उसको, sector is <clears throat> it is slice of a circle defined by an angle. Slice of a circle defined by an angle from center, defined by an angle from center.
ठीक है जी, यहाँ पे एंगल मैंने एक्स डिग्री के साथ बता दिया, आई होप लास्ट रो तक नजर आ रही है। सेक्टर इज, अब इस तरफ, इस शक्ल की तरफ देखा जाए तो सर्कल को जैसे हमने पहले क्या किया था, एक पार्ट है वन फोर्थ, एक पार्ट है कितना, वन फोर्थ, जो रिमेनिंग पार्ट है ये सारा वाला जिसको मैं ब्लू शेड कर रहा हूं, ये कितना पार्ट होगा सर्कल का, मुझे बताएं, थ्री बाय फोर, यस और नो? ये सारा जिसको मैंने नीले रंग का शेड कर दिया, हाँ या ना? ये थ्री बाय फोर पार्ट है, और जिसको मैंने ब्लैक शेड किया हुआ है ये कितना पार्ट है, वन बाय, हाँ या ना? क्लियर हो रहा है सारों को कि नहीं? इसी तरह से हम ये कह सकते हैं ना, one by four is the, is the smaller part and three by four is the bigger part. इसी तरह सेक्टर्स में भी ये नाम रखे जाते हैं। जो स्मॉलर पार्ट होता है सर्कल का उसके लिए लफ्ज होता है कौन सा वाला सेक्टर, कौन सा वाला sector, minor sector. Which sector? Minor sector. जो दूसरा वाला पार्ट है, मुझे इसका एंगल बता सकते हो, ये वाला कितना एंगल होगा, जो रिमेनिंग पार्ट का एंगल कितना होगा? दिस इज बच्चों 360 degrees minus x degrees, 360 degrees minus x degrees. इसको बोलेंगे, ये भी एक सेक्टर है, हाँ या ना? व्हाट इज दिस बच्चों? ये भी क्या है, एक सेक्टर है, लेकिन इस सेक्टर का नाम डिफरेंट है। इसको बड़ा वाला सेक्टर बोलेंगे, this is major sector, it is major sector. Minor sector defined by angle theta या x degrees, defined by angle कितना degrees, x degrees, defined by angle x degrees, right? Major sector क्या होगा? It is defined by angle, remaining angle. तो अगर एक एंगल सेक्टर का x डिग्री है तो रिमेनिंग क्या होगा? रिमेनिंग क्या होगा? Total minus x. Circle में टोटल एंगल कितने थे? सर्कल में टोटल एंगल कितने थे? 360। डेड बॉडीज की तरह नहीं बैठना गर्ल्स, जवाब देना है। रिमेनिंग एंगल होगा 360 माइनस एक्स डिग्रीज। अगर माइनर सेक्टर 30 डिग्रीज बना रहा है तो मेजर सेक्टर बनाएगा 330 डिग्रीज, 330 डिग्रीज, ठीक है। ये आपका बन गया है सेक्टर। अब मैं सेक्टर को ही सिर्फ बताता हूं यहां पे, let's only discuss what, just sector. सिर्फ किसकी बात करते हैं? जस्ट सेक्टर की बात करते हैं। तो सेक्टर की तरफ जब हम देखते हैं, सिर्फ सेक्टर यहां पे बनाता हूं, मिसाल के तौर पे इस किस्म का Let's say this is the O, uniformly वही O। अब इसके अंदर जो ये चीज है, you can not call it, you will not call it circumference. आप इसके लिए नया नाम इस्तेमाल करेंगे, इसके लिए नाम इस्तेमाल करेंगे आर्क लेंथ। इसके लिए नाम इस्तेमाल करेंगे आर्क लेंथ। ये O से लेके A तक या O से लेके B तक, ये क्या है जी? O से A तक या O से B तक, O से A या O से B क्या है? जैसे यहां से नहीं, सेंटर से लेके इस आर्क लेंथ तक का फासला A, सेंटर से लेके दूसरी आर्क लेंथ का फासला B। तो सेंटर से सरकमफेरेंस बन रहा था ना, तो ये आपने क्या कहा था? व्हाट इज दिस? क्या है बच्चों ये? This is the, this is the radius, हाँ या ना? तो यहां पे ये आपका आ गया रेडियस, ये आपका आ गया रेडियस। क्लियर हुई मेरी बात कि नहीं? और इसके अंदर ये जो दरमियान में जो चीज बनी हुई है ये क्या है आपका? एक्स डिग्रीज या थीटा डिग्रीज। थीटा क्या होता है बच्चों? थीटा किसके लिए लेते हैं? एंगल्स के लिए लेते हैं। थीटा किसके लिए लेते हैं? एंगल्स के लिए लेते हैं। डेल्टा किसके लिए लेते थे पहले? चेंज के लिए। थीटा किसके लिए लेंगे? सिंबल यूज्ड नॉर्मली या जनरली फॉर एंगल्स। थीटा इसको बोलते क्या है? जैसे डेल्टा था उसी तरह ये नाम कौन सा है? थीटा नाम दिया जाता है इसको। समझ आ रही है बात ही कि नहीं? तो एक सेक्टर के अंदर कितनी चीजें होती हैं? दो चीजें, यानी रेडियस और आर्क लेंथ। तो सेक्टर के अंदर, सेक्टर के अंदर क्या चीजें होती हैं? दो radii and, and one arc length. दो रेडियाई और एक आर्क लेंथ होती है। समझ आ रही बात कि नहीं? तो जब आप इसका पेरीमीटर भी निकालेंगे, आपको पहले ही बता देता हूं, जब आप पेरीमीटर निकालेंगे तो पेरीमीटर क्या होता है? Sum of all sides. Perimeter क्या होता है? Sum of all sides. तो इसमें ऑल साइड्स में दो रेडियाई आ गए, प्लस एक क्या आ गई आपके पास? आर्क लेंथ आ गई आपके पास। वकास राइट साइड में डालें, क्या आ गई आपके पास? आर्क लेंथ आ गई।
तो यहाँ पे क्या लिखेंगे आप? Plus arc length. Perimeter is equal to 2 radius plus arc length. Clear हुआ ये कि नहीं? इसी तरह से एक और कॉन्सेप्ट भी है, फिर हम इनके एरियाज की तरफ आते हैं, एरिया बाकी चीजों की तरफ। यहां तक क्लियर हो गया सारों को? यहां तक क्लियर है? अच्छा, दोबारा से एक सर्कल बनाते हैं। अक्सर औकात an area in a circle not defined by the center but defined by the chord. Area of the of the circle not defined by center but defined by chord. Center है यहां पर, रुक जाओ अभी सब बताऊंगा, बातें मैं कुछ चीज रोकूंगा नहीं, आहिस्ता आहिस्ता चलेंगे, ठीक है। एरिया और अभी वॉल्यूम्स की तरफ आते हैं। अभी जस्ट हम थोड़ा शेप्स को डिस्टिंग्विश कर लें, फिर हम एरिया वॉल्यूम्स की तरफ आते हैं, सॉरी एरिया और आर्क लेंथ की तरफ हम आते हैं। Let's just distinguish a little bit कि ये शेप्स हैं कैसी। शेप समझ आ जाएंगे, एरिया वॉल्यूम आसान है, एरिया पेरीमीटर आसान है इनका। थीटा का सिंबल ठीक करो, राइटिंग में मसला नहीं होना चाहिए ना। अच्छा जी, ये जो जगह है इसको बोलते हैं an area of a circle defined by the chord. Area of the circle defined by chord, not by center. Arc length क्या थी? Slice of a circle defined by an angle from center. Sector की कहानी, सेक्टर की कहानी, और इसको हम लोग बोलते हैं सेगमेंट। सेगमेंट की कहानी दोनों डिफरेंट हैं। सेक्टर की कहानी और सेगमेंट की कहानी डिफरेंट है। Segment is area of a circle defined by chord. लिख लें अपने पास, part of a circle, area of a circle defined by chord. Part या area of a circle defined by chord, defined by chord. ठीक है जी, इसमें भी दो सेगमेंट्स हैं, कौन कौन से वाले? एक होगा मेजर और दूसरा होगा माइनर। एक होगा मेजर और एक होगा माइनर। जो छोटा वाला पार्ट है उसको क्या बोलेंगे? माइनर। जो बड़े वाला पार्ट है उसको क्या बोलेंगे? मेजर। अब ये जो देखो कॉर्ड, ये लाइन कौन सी वाली है? ये ऊपर वाली line is known as, this is chord. अगर ये कॉर्ड ऊपर आते आते, जरा लुक एट my hand, ये कॉर्ड ऊपर आते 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 ये शेड ऊपर आएगा आएगा आएगा, सेंटर से अगर गुजरने लग जाए तो ये एक ऐसा सेगमेंट बनेगा। जब कॉर्ड बन जाए डायमीटर, जब कॉर्ड बन जाए डायमीटर तो सेगमेंट बन जाता है सेमी सर्कल। डेफिनेशन चेंज हो जाएगी, यानी जब कॉर्ड बन जाए डायमीटर तो सेगमेंट बन जाएगा सेमी सर्कल, कहा जा सकता है ना इसको। तो यहां से फिलहाल इसको मैं फिर से कर देता हूं, खत्म। ठीक होगी मेरी बात। तो ये जो सेगमेंट हमने बनाया है दिस इज माइनर सेगमेंट, और ऑब्वियसली ये जो ऊपर वाला पार्ट है, ये जो ऊपर वाला पार्ट है ये वाला आपका होगा मेजर सेगमेंट। क्या होगा ये? मेजर सेगमेंट होगा। क्लियर हो रही है मेरी बात कि नहीं? क्लियर हो रही है? तो जब हम सेगमेंट की बात करते हैं इसका पेरीमीटर भी बताया जा सकता है, इसके पेरीमीटर की भी बात कर सकते हैं। यानी कि अगर यह पॉइंट है आपके पास मिसाल के तौर पे ए और ये पॉइंट है आपके पास बी, इसमें एक आ रही है आपके पास ये वाली डायमेंशन, इस डायमेंशन को क्या बोलेंगे बताओ बच्चों? आर्क लेंथ। और दूसरी कौन सी है इसमें? कॉर्ड। आर्क लेंथ और कॉर्ड है इसके अंदर। तो सेगमेंट में जब हम पेरीमीटर निकालते हैं तो it is arc length plus chord. Segment का पेरीमीटर निकालने के लिए आर्क लेंथ प्लस कॉर्ड निकलेगा। क्लियर है मेरी बात कि नहीं? हाँ या ना? Formulas related to circle, Circle का फॉर्मूला क्या है? Generally pi r square for the area. Circumference का फॉर्मूला क्या है? टू पाई आर, ये हम पहले कर चुके हैं। तो जो जनरल मैं शेप्स को चेंज करता हूं, कुछ फॉर्मूला सेम रहेंगे, कुछ थोड़े से चेंज हो जाएंगे। ये शेप कैसी है जी? ये शेप कैसी है सिर्फ देख के बताएं। It is a quarter circle. Quarter कहने का क्यों, आपने क्यों कहा क्वार्टर सर्कल है ये? क्योंकि यहाँ पे एंगल कितना है, इसलिए नहीं कि ये दिख रही है। आपकी जितनी भी डायग्राम्स होती हैं they are not drawn to the scale, they are not drawn to the scale. So वो आपको जो एग्जामिनर है या क्वेश्चन बनाने वाला है वो उसको स्पेसिफाई करना चाहिए, या तो बोल दे मुंह से कि ये क्वार्टर सर्कल है, या तो वो ऐसा ये निशान बना दे। इस निशान का मतलब है कि ये 90 डिग्री है। इस निशान का मतलब क्या है, ये कितना डिग्री है? 90 डिग्री है। तो ये वाला पॉइंट क्या है आपके पास? रेडियस। ये वाला पॉइंट क्या है आपके पास? रेडियस। क्योंकि आपको पता है कि जहां पे ये एंगल आके मिलता है वो सेंटर होता है, सेंटर से आर्क लेंथ तक का फासला वैसे ही रेडियस कहलाएगा। तो इसका जब आप एरिया निकालेंगे तो एरिया में कोई तब्दीली नहीं आनी, एरिया इसका आएगा कितना आपके पास? Pi r square divided by four आएगा, लेकिन पेरीमीटर में तब्दीली आनी है इसकी, क्योंकि you will not call it circumference of the quarter circle, because circumference एक जुमला गलत है। सर्कमफेरेंस सिर्फ कर्व बाउंड्री को कंसीडर करता है, लेकिन पेरीमीटर किसको कंसीडर करता है? ऑल साइड्स को कंसीडर करता है। यानी पेरीमीटर में इसके तीन साइड्स आएंगी, दो रेडियाई और एक आपका आर्क लेंथ आएगा, दो रेडियाई और एक आपका आर्क लेंथ आएगा। बच्चों मुझे फॉलो भी करना है, साथ साथ लिखना भी है। मरियम शोएब, तो जब इसके बाद हम लिखते हैं तो यहाँ पे हम सर्कमफेरेंस नहीं कहते, हम इसके लिए लफ्ज जो अच्छा लफ्ज है, एग्जामिनर यही अल्फाज इस्तेमाल करता है, वो कहता है पेरीमीटर बताएं जी। तो पेरीमीटर में इसके आ जाएगा क्या चीज? टू आर, क्या आ जाएगा? Two r plus arc length आ जाएगी, two r plus arc length आ जाएगी। आर्क लेंथ के लिए कुछ जगह छोड़ दें, नहीं नहीं नहीं, आर्क लेंथ इसकी तो हमें आती है, वो तो हमें पता ही है बेसिकली। मैं आर्क लेंथ के बजाय यहाँ पर डायरेक्टली लिख देता हूँ, मैंने कहा शायद ये सेक्टर है, सॉरी। इसका आर्क लेंथ कितनी आ जाएगी? Two pi r divided by four, two pi r divided by four. ये वाला टू और ये वाला क्या होगा आपस में? Cancel out. कोई जरूरत नहीं है याद करने की, पेरीमीटर याद करने की कोई जरूरत नहीं, डिराइव करना आपने सीखना है। शेप चेंज करता रहूंगा अभी, बेसिक शेप्स जो बेसिक फार्मूलाज हैं वो मैंने बोल दिया इस वक्त तक, अभी तक बेसिक फार्मूलाज क्या है?
एरिया है टू <clears throat> पाई आर स्क्वायर है, पाई आर स्क्वायर, सर्कमफेरेंस है टू पाई। बस ये दो फॉर्मूलाज, ये तो याद है ना सारों को, मतलब यूं समझ लें कि नई न्यू एफर्ट लगा ही नहीं रहे आप लर्निंग के लिए। अभी तक हमने न्यू एफर्ट नहीं सीखी, न्यू एफर्ट अभी बताऊंगा जब मैं आर्क लेंथ का फॉर्मूला बताऊंगा, दो फॉर्मूलाज न्यू एफर्ट वाले वो हम करेंगे। अभी तक सिर्फ पुरानी नॉलेज चल रही है, हम सिर्फ डिराइव करना सीख रहे हैं how to use, ठीक है, प्रीवियस या ओल्ड फॉर्मूलाज। तो इसका आंसर आ जाएगा हमारे पास कितना, two R plus pi R over two. ये एक अलग टर्म है, ये एक अलग टर्म है। अलजबरा इसमें कहता है कभी भी नीचे वाले टू को ऊपर वाले टू के साथ टू आर के साथ कटिंग नहीं करनी। रीजन क्या है कि ये दोनों टर्म्स हैं, टर्म्स ऐड सब्ट्रैक्ट होती हैं, डिवाइड नहीं होती। समझ आ रही है? फैक्टर्स डिवाइड होते हैं, टर्म्स ऐड सब्ट्रैक्ट होती हैं। चूंकि ये दो अलग अलग टर्म्स हैं, इनकी निशानी ये है कि बीच में प्लस या माइनस का निशान है। अगर मैं प्लस यहां से मिटा दूं तो शौक से ऊपर वाला और नीचे वाला डिवाइड कर लेना आप टू। जैसे यहां पे जब आपने टू किया था, जिधर आप डिवाइड कर रहे हैं ऊपर नीचे कोई आपको आपस में प्लस माइनस नजर नहीं आ रहा। जिनको काट रहे हैं और जो कट रहे हैं उन सारों का आपस में या तो मल्टीप्लाई का निशान है या तो डिवाइड का निशान है, इसलिए वो कट रहे हैं। कभी भी ये वाला जो टू नीचे है, ये जब उससे कटिंग करेगा तो देखना दरमियान में साइन कौन सा आ गया, वो प्लस का साइन आ गया। समझ आ रही है मेरी बात के नहीं? क्लियर हुआ ना? तो ये इसका बेसिक फार्मूला है जिसको हम लोग क्या कर रहे हैं, हाईलाइट कर देता हूं। एक ये फार्मूला और एक एरिया का ये फॉर्म, ये वाला फार्मूला। दूसरा है इस तरह की diagram. What is this? What is this? कौन कहता है सेमी सर्कल है? नहीं, तब तक इसको सेमी सर्कल नहीं बोलेंगे जब तक मैं यहां पे क्या ना बोल दूं, सेंटर ना बोल दूं। जब तक मैं सेंटर ओ डिफाइन ना कर दूं, क्योंकि diagrams are not drawn to the scale. जब सेंटर बता दूं then it means that कि ये क्या बन गई है, ये अब सेमी सर्कल बन गया। या वो बोल दे कि ये सेमी सर्कल है, क्वेश्चन में अंग्रेजी में लिख दे कि ये सेमी सर्कल है, तब आप उस बात, उसकी बात को मानेंगे। वो ये सारे स्टैंडर्ड्स फॉलो करता है, आप इग्नोर कर देते हैं। ठीक है ये बात के नहीं? सो, इसमें भी अब आप, जब आप एरिया की तरफ आएंगे तो आसान फॉर्मूला है वही, टोटल सर्कल का divided by two, total circle का divided by two, pi r square divided by two. लेकिन जब हम पेरीमीटर की बात करते हैं, लेकिन जब हम पेरीमीटर की बात करते हैं तो पेरीमीटर क्या होगा? सम ऑफ दो साइड्स हैं इसमें, एक है इसका डायामीटर, दूसरा है इसका आर्क लेंथ। अब आर्क लेंथ है exactly half of a complete circle, arc length है half of a complete circle, और नीचे क्या है, दो रेडियाई बोल लें इनको, आर और are, to are बोल लें या डी बोल लें, तो आप इसको यूं भी लिख सकते हैं two R plus Two pi r divided by two, two pi r divided by two, या सिंप्लीफाई करके two r plus pi r. चाहो तो टू आर की जगह डी भी लिख सकते हो। यही जो टू आर है ये क्या बन सकता है? तो ये, ये याद नहीं करना, याद करेंगे तो सोचे कितना ज्यादा सारी बातें बनती जा रही हैं। So you, you guys should never memorize it because humanly ये कंफ्यूजन क्रिएट करेगा दिमाग में। सोचे ना कितनी एवोल्यूशंस हो रही हैं हर एक स्टेप के अंदर, अभी आगे होनी है, अभी तो कुछ भी नहीं स्टार्ट किया। सो, याद करें डिराइव कैसे करें, ठीक है, ये सीखें। तो यही टू आर है, वी नो दैट कि टू आर क्या होता है, टू आर क्या होता है, तो इसकी जगह नया फॉर्मूला क्या हो सकता है, डी प्लस पाई आर। तो जिस किसी को कॉन्सेप्ट होगा तो वो बेशक ये वाला फॉर्मूला देखे या वो ऊपर वाला देखे, बोलेगा दोनों क्या है, दोनों क्या है, सेम फॉर्मूलाज हैं। ठीक है ये बात के नहीं? आप इसकी 60 होते हैं तो जितना भी वो वाला सेक्टर का पार्ट होगा, मैथमेटिकली डिस्कशन करते हैं, उसका रेशियो कितना होगा, एक्स डिग्री ओवर, ये रेशियो है ना उसका पूरे सर्कल में, हाँ या ना? जितना भी उसका एंगल है 90 है तो ये 90 ओवर 360 बन जाएगा, उतना पार्ट उस सेक्टर ने बनाया हुआ है, कवर किया हुआ है। जैसे मिसाल के तौर पे मैं ये बना लेता हूं, इस सेक्टर की बात हम कर लेते हैं, this is point A, point B, O, ये लेट से इसको मैं यहां से रिमूव भी कर दूं अगर, जस्ट टॉक अबाउट सेक्टर, जिसका इंटीरियर एंगल या इंक्लूडेड एंगल या उसका जो एंगल है वो कितने डिग्री है, एक्स डिग्री है। कितने डिग्री है, कितने डिग्री है, एक्स डिग्री। ठीक है बात। अब इस पूरे सेक्टर ने सर्कल का कितना पार्ट कवर किया हुआ था, कितना कवर किया था, कितनी रेशियो कवर की थी इसने सर्कल की, x degree over 360 degree cover किए थे। जैसे आप नहीं कहते हैं हाफ की बात करते हैं तो half is basically, basically one part out of two parts, ये भी तो हाफ ही है ना। ये कितने पार्ट्स हैं, एक दो तीन चार, two parts out of four parts, हाँ या ना? Two parts out of four parts naturally किसके इक्वल बनता है, ये वन बाय टू भी तो बनता है ये, ऐसा है कि नहीं? तो रेशियो या फ्रैक्शन कैसे बनती है, given thing divided by total thing, given चीज डिवाइडेड बाय टोटल। अगर आप किसी भी सर्कल की बात करते हैं, इस सर्कल का जो एंगल है अगर वो एक्स डिग्री है और टोटल एंगल है आपके पास कितने, टोटल एंगल कितने हैं? 360 डिग्रीज। उसमें से x degree Circle का कितना पार्ट बना रहा है वो ये रेशियो से निकलेगी। अगर ये x 90 हो जाए तो ये कितना पार्ट बन जाएगा? अगर ये x 90 बन जाए तो कितना पार्ट होगा Circle का? ये वन बाय फोर पार्ट होगा, यानी क्वार्टर पार्ट होगा। अगर ये एंगल 90 के बजाय 180 पे चला जाए तो ये कितना, अब देखें x यहां से जरा इमेजिन करें ये ग्रो करता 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 इधर तक आ जाए अगर, तो ये जो जितना ये नीला वाला पार्ट है ये सारे का सारा एंगल वाइज कितना होगा? ये 180 डिग्री हो जाएगा। कितना पार्ट हो जाएगा? ये 180 डिग्री हो जाएगा। तो रेशियो बनेगी 180 डिग्री ओवर 360 डिग्री। अभी आज से पहले तक हमने कभी भी ये बातें इस्तेमाल नहीं की, यानी यहां पर इस्तेमाल नहीं की, क्योंकि ये वैसे देख के ही आइडिया हो रहा था कि ये है उसका हाफ Circle, ये वाला उसका क्या है, ये हाफ Circle है, ये वाला उसका कौन सा Circle है, ये उसका क्वार्टर Circle है। बेसिकली एंगल्स की तनाजुर में या एंगल्स के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो ये इनफैक्ट क्या है, this is ratio wise बात करें, this circle is 90 degrees out of 360 degrees. जैसे हम लोग अपने नंबर निकालते हैं, हमारे मार्क्स जितने भी निकलते हैं उससे हमें पता लग जाता है कि हमारी परफॉर्मेंस कैसी है। सिमिलरली इस, अगर इस पूरे इस डायग्राम को देखें, डायग्राम को क्वार्टर Circle कहने से पहले, क्वार्टर Circle कहने से पहले इसके एंगल्स और टोटल एंगल्स को आपस में डिवाइड करके हम देखते हैं। अगर तो वो वन बाय फोर आया तो हम इंग्लिश में एक वर्ड जानते हैं जिसको क्या कहेंगे हम, क्वार्टर का नाम दे देंगे। तो जब हम 90 डिग्री और 360 को डिवाइड करते हैं, 0 0 से कैंसिल आउट होता है, 9 वन जर एंड 9 फोर जर होता है, तो रिजल्टेंट जो रेशियो आती है वो वन बाय फोर आती है। इसीलिए हम हर फॉर्मूला में क्या करते हैं, इसके साथ 4 से डिवाइड करते हैं। या इनफैक्ट आप ये कह दो, इनफैक्ट आप ये कह दो कि जब आप एरिया निकालते हो तो एरिया होता है one by four multiply by pi r square. हाँ या ना? हाँ या ना? ऐसा ही करते हो ना। यहां पे आपने क्या किया था, डिवाइडेड बाय 2 किया था, डिवाइडेड बाय 2 किया था। ये इनफैक्ट ऐसे भी तो लिखा जा सकता है कि नहीं, one by two multiply by pi r square लिखा जा सकता है कि नहीं। अब जरा सोचें ये वन बाय टू कैसे आ रहा था, ये वन बाय टू हो गया, ये वन बाय फोर हो गया, ये कैसे आया था, कैसे आया था? जितने भी एंगल से डिवाइडेड बाय 360 डिग्री करके आया था ना ये, बताएं मुझे ये कैसे आया था वन बाय फोर? क्योंकि हम जब यहां पे क्वार्टर सर्कल की इस डायग्राम की बात करते थे तो मोस्टली सारे बच्चों ने कहा सर ये क्वार्टर सर्कल है, क्योंकि आपको देख के आइडिया हो रहा है। आप फिजिकली जानते हैं उसको, आप फिजिकली जानते हैं कि ये शेप क्वार्टर सर्कल की तरह से दिख रही है, आप फिजिकली जानते हैं कि ये सेमी सर्कल की तरह से दिख रही है। जब मैं यहाँ पे एंगल लगा दूंगा तो ये डिटेल्ड डिस्कशन होगी अब इसके बारे में। फिजिकली तो है ही है, ये तो बच्चों को भी पता है, लेकिन जब हम इसकी डिटेल्ड डिस्कशन की तरफ आते हैं या मैथमेटिकल एनालिसिस की तरफ आते हैं तो उसमें इक्वेशंस के हिसाब से बात करेंगे, प्रॉपरली जस्टिफाइड बात करेंगे, इक्वेशंस उसको कैसे कहती हैं। तो इक्वेशन क्या कहती है? वो कहती है कि भाई ये 90 डिग्री, डिग्री ओवर 360 डिग्री से वन बाय फोर आया। वैसे ही तुक्के से भी बोल सकते हैं आप, लेकिन मैथमेटिकली प्रूफ जब आप करते हैं तो मैथ्स हमेशा अपनी जुबान से बात करती है। कैसे? डिजिट्स के हिसाब से बात करती है, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड से बात करती है मैथमेटिक्स। तो उसने कहा कि ये 90 डिग्री ओवर 360 से आया था वन बाय फोर। समझ आ रही है मेरी बात की नहीं? बाकी पार्ट एज इट इज उसी तरह से ये नीचे लिख लें यहाँ पे। इसी तरह से ये वन बाय टू कहां से आया था सेमी सर्कल का? गर्ल्स कहां से आया था ये वन बाय टू? एंगल्स की दुनिया में कहां से आया था ये? ये आया था, एंगल कितने थे सेमी सर्कल में? सेंटर से 180 डिग्रीज, और टोटल कितने एंगल्स थे? 360 डिग्रीज थे। बाकी वाला पार्ट जो pi by pi r square है वो एज इट इज आएगा। क्लियर हुई मेरी बात के नहीं? समझ आई मेरी बात? तो ये देखें, मेरी बात सुने। अब ये वाला एंगल है कितना, कितना डिग्री है ये? 90 डिग्री। ये कितना है? 180 डिग्री। अब अगर मैं इसी ये, ये कितना एंगल है, ये डायग्राम कैसी दिख रही है? क्वार्टर सर्कल दिख रही है, ये सेमी सर्कल है, it is a quarter circle. अब मैं इस रेडियस को जीरो से लेके ए वाला पॉइंट रेडियस था ना, सुनना जरा <clears throat> सुनना जरा। अब क्या होता है, ये लाइन एज इट इज, सिर्फ इस लाइन को, ये 90 डिग्री है, इसको मैं क्या करता हूं, थोड़ा सा छोटा कर देता हूं। अब ये पॉइंट किधर आ जाएगा? यहां पे आ जाएगा। ए वाले पॉइंट को किधर कर दिया मैंने? छोटा कर दिया। अब ये वाला क्या है, क्या ये 90 है? नहीं, ये कोई रैंडम क्या होगा, एक्स डिग्री होगा। ये क्या होगा, it will be, it will be any angle. अब इस पूरे इसकी मैं बात करता हूं, मुझे बताएं इसका कितना एरिया है, इसका कितना एरिया है। तो सबसे पहले इसकी क्या निकलेगी, रेशियो निकलेगी। क्या निकलेगी इसकी? रेशियो निकलेगी। उसी तरह जैसे 90 डिग्री के लिए आपने यहां पे रेशियो निकाली थी, आपने रेशियो निकाली थी वन बाय फोर वाली, हाँ या ना, वन बाय फोर वाली, जो कि कैसे निकली थी, 90 ओवर 360 करके निकली थी, ऐसा ही है ना। 90 ओवर कैसे करके निकली थी, 360 करके निकली थी, क्योंकि इंटरनल एंगल कितना था उसका, 90 डिग्री था। अब अगर मैं इसकी बात करता हूं यहां पे, तो इसका इंटरनल एंगल कितना है, इसका इंटरनल एंगल है, तो इसकी रेशियो क्या बनेगी? रेशियो गर्ल्स क्या बनेगी? X over x over 360 degrees बनेगी। तो इसने सर्कल का कितना पार्ट कवर किया हुआ है? क्वार्टर ने कितना किया था? 90 बाई 360 या 1 बाई 4 सिंप्लीफाई करके। सेमी ने कितना किया था? 180 बाई 360 या 1 बाई 2 करके। <clears throat> सेक्टर ने कितना किया होगा? X बाई 360 करके। X बाई 360, x क्या है? एंगल आपका। X क्या है? एंगल आपका। बात समझ आ रही है? अब ये x 90 होता तो इसको मैं क्वार्टर सर्कल का नाम दे देता। अगर ये 180 डिग्री होता तो इस चीज को मैं सेमी सर्कल का नाम दे देता। ये नाम चेंज हो जाते फिर। जैसे नहीं वो कॉर्ड होती है जब सेंटर से गुजरती है तो नाम चेंज हो जाता है उसका, डायमीटर लोग बोलने लग जाते हैं उसको। इसी तरह से ये एंगल जब 90 होगा तो you guys will yourself call it quarter circle. मैं बोलूं ना बोलूं, आप बोलेंगे sir it is a quarter circle. इसी को बढ़ाते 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 यहाँ पे हम अगर ले आए 90, एक और 90 भी बना दूं मैं यहाँ पे, ये यहाँ से और ग्रो कर जाए तो टेल मी ये पूरा एंगल फिर कितना दिखेगा आपको? ये 180 दिखे, दिखेगा। तो ये कैसी शेप बनेगी फिर? आप खुद ही बोलेंगे सर ये हाफ ऑफ अ सर्कल है, ये one by two of the circle है, ये हाफ या ये सेमी सर्कल है। अटेंटिव होके बैठो आहद। <clears throat> क्या है ये? ये सेमी सर्कल है। मुख्तलिफ नाम आप इसके लिए कहते रहें फिर, या मैथमेटिकली अब अगर आप बोलें, आप बोलेंगे sir it is one by two of a circle. तो मैथ्स के अल्फाज वन बाई टू, अंग्रेजी के अल्फाज सेमी या हेमी या हाफ। क्लियर है मेरी बात के नहीं? मैथमेटिक्स बोलता है जी one by two multiply by the whole circle. Similarly mathematically क्या कहता है कि इसकी क्या पार्ट है? X degrees by 360 degrees. Area निकालना था तो किससे मल्टीप्लाई करा रहे हैं हर दफा? टोटल एरिया के साथ। किससे मल्टीप्लाई करा रहे हैं? टोटल एरिया के साथ। तो इसको हम किससे मल्टीप्लाई कराते हैं? पाई आर स्क्वायर से, पाई आर। इसी तरह अगर आप सेक्टर का एरिया निकालते हैं तो x degree over 360 degree multiply by क्या हो जाएगा? पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। बात समझ आ रही है कि नहीं? अगर मैं सेक्टर बनाता हूं नीट करके, यह आपका हो गया सेंटर, यह आपका हो गया ए, यह आपका हो गया बी, और यह हो गया आपका एंगल। एंगल कितना? Theta, angle theta. अगर आप इसका क्या निकालते हो बच्चों? एरिया निकालते हो, तो एरिया ऑफ अ सेक्टर का फॉर्मूला जनरली क्या बनेगा? Theta degree over 360 degree multiply by pi r square.
X degree over x degree over dead bodies, x degree over divided multiply by pi r square. ये किसका फॉर्मूला आ गया? एरिया ऑफ अ सेक्टर का। अब यही सिचुएशन जो सी है, सेम कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है आर्क लेंथ के ऊपर, सेम कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है किसके ऊपर? आर्क लेंथ के ऊपर। आर्क लेंथ किसके साथ एसोसिएटेड है? सरकमफेरेंस के साथ। किसके साथ? सरकमफेरेंस के साथ। तो आर्क लेंथ का जब फॉर्मूला निकालेंगे तो वही रेशियो निकलेगी जैसे पहले क्या होता था, जैसे पहले क्या होता था, तवज्जो, ये वाला जगह, क्या इसको आपने ये नहीं कहा था it is one by four of a semi circle of a circumference? क्या इसको आपने ये नहीं कहा था it is half of a whole circumference कहा था ना? सिमिलरली इसके लिए ना हम हाफ की बात कर सकते हैं ना हम क्वार्टर की बात कर सकते हैं। इसके लिए बात करेंगे कि दिस इज स्टिल व्हाट, कितना पार्ट है ये सर्कल का, ना वन बाय फोर ना one by two, it is x degree, x नहीं, कितना डिग्री, एक्स डिग्री नहीं, theta degree divided by 360 degrees multiply by 2 pi r, multiply by 2 pi r. ठीक है ये चीज के नहीं? दुनिया कहती है रटा लगा ले, मैंने आपके ऊपर 20-25 मिनट लगाए सिर्फ ये फॉर्मूला डिराइव करने में, मेरे लिए बड़ा आसान था, मैं कहता रटा लगा लो उसको। क्लियर हुई बात? लेकिन ये भी डिराइव ही हो रही है। अगर आप ऑब्जर्व करें behaviour of the quarter circle then behaviour of the semi circle, उसके हिसाब से ये बेसिकली ये भी, तो इसका मतलब क्या है, देखें जैसे कल हम लोगों ने एक standard formula for area of triangle पढ़ा था कि हर जगह वो लगता है, लेकिन क्लास 4 में 5 में वो नहीं सिखाया जाता। लोग कहते हैं बस half into base into height करें। तो असल फॉर्मूला क्या था, जो जेन्युइन फॉर्मूला था, half into side 1 into side 2 multiply by the sine of their included angle. बच्चे बहुत जान मारू, मेरी तबीयत ठीक नहीं, अगर बात करोगे तो फिर मेरे से मार भी खाओगे फिर आप। मोइज समझ आ रही है? तो असल फॉर्मूला ट्रायंगल का क्या था, half into side 1 into side 2 multiply by sine of their included angle. Clear हो रही है मेरी बात क्या नहीं? तो बाकी सारे फॉर्मूला वहां से ही निकल रहे थे। जब आप देखें बेस और हाइट लें और उनका आपस में एंगल 90 है, आप जानबूझ के साइन 90 डालें और चेक करें कैलकुलेटर आपको जवाब हमेशा 1 देता है कि नहीं देता। It will always give you answer 1।
ये है आपका, let's assume this is your centre, this is your centre. इसके लिए ना थोड़ी तवज्जो चाहिए। पहले मुझे जरा एक फॉर्मूला बताएं, थोड़ा प्रीवियस फॉर्मूला। शेडेड एरिया कैसे निकालते हैं? शेडेड एरिया कैसे निकालते हैं, कौन बताएगा? Total area minus unshaded area. Shaded area is equals to total area minus unshaded area. Total area minus unshaded area. अच्छा, ये है जी आपका अब सेगमेंट आ गया। हेडिंग लिखें area of segment, area of segment. नहीं रुक जाएंगे, ये फॉर्मूला सुन लें फिर जाएं, ठीक है। एरिया ऑफ अ सेगमेंट, मैं इस सेगमेंट में एक और डायग्राम इंट्रोड्यूस कराता हूं। ये वाला, ये जो ब्लू लाइन है सबको नजर आ रही है कि नहीं? ये ओ से लेके ए तक का फासला रेडियस कहलाएगा, रेडियस कहलाएगा। ओ से लेके बी तक का फासला रेडियस कहलाएगा, ऐसा ही है कि नहीं? मुझे बताइए ओ ए बी ट्रायंगल है कि नहीं? अगर इसका मैं एंगल यहां पे बना दूं कितना डिग्रीज? थीटा डिग्रीज। कितने डिग्रीज? Theta degrees. एक तो ओ ए बी आपके पास क्या चीज है? ट्रायंगल है, और एक ओ ए बी एक और चीज भी है। यस, ये ऐसी डायग्राम भी बन रही है कि नहीं? ओ ए बी, हाँ या ना? ये ओ ए बी एक तो ट्रायंगल भी बन गई और दूसरी सेक्टर भी बन गई। अगर आप इस ब्लैक वाला रीजन जिसको आपने क्या नाम दिया हुआ है, ये क्या है आपका? ये क्या है आपका? सेगमेंट। सेगमेंट का एरिया निकालना चाहते हो, क्या चीज? सेगमेंट का एरिया निकालना चाहते हो तो आप क्या करोगे जी? कोई बता सकता है क्या करेंगे? एनीवन रेज योर हैंड। ये शेडेड एरिया वाला फॉर्मूला कॉन्सेप्ट लगा के रेज योर हैंड जिसको समझ आ गया डायग्राम। ये है आपके पास एक डायग्राम, एक है सेक्टर और एक है आपके पास, एक है आपके पास ट्रायंगल। हमने सेगमेंट का एरिया निकालना है, तो किसी को समझ आ रही है कि हम कैसे निकालेंगे? Just raise your hand first, I want to see कितनों को आता है, उनमें से मैं किसी एक को खड़ा कर दूंगा, फिर मतलब पूछ लूंगा। How to find the area of this shaded part?
How to find the area of this shaded part? Use, चले हिंट दे रहा हूं मैं, ये वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं। Raise your hands please, raise your hands please. Last row of boys. It's very simple, I would expect कि हर बच्चे को आनी चाहिए ये बात, क्योंकि कॉमन सेंस से रिलेट कर रही है ना, मतलब 14-15 साल की कॉमन सेंस है। मैं फॉर्मूला नहीं पूछ रहा हूं, मैं जनरल लफ्ज पूछ रहा हूं, इसमें कैसे तब्दीलियां क्या करेंगे, इसमें वैल्यू पुटिंग तो बाद में मैं करा दूंगा आपको। This is a normal common, it should be a common sense. Common sense किसको बोलते हैं? जो बहुत बार आप एक चीज सुन लेते हैं तो वो कॉमन सेंस बन जाती है। फातिमा, एग्जैक्टली टोटल एरिया में से अनशेडेड एरिया माइनस करेंगे। इसको थोड़ा और एलैबोरेट करके अब्दुल्ला बताओ।
ये जो पूरे जो आर्क है
सेक्टर,
सेक्टर जो पूरे सर इसको माइनस करेंगे ट्रायंगल से।
थोड़ा उल्टा बोल दिया, सेक्टर में से ट्रायंगल माइनस करेंगे, ट्रायंगल में से सेक्टर नहीं माइनस करेंगे। सेक्टर पहले, क्योंकि सेक्टर बड़ा है ना, सेक्टर बड़ा है और ट्रायंगल क्या है, छोटी है, तो बड़ी वाली डायग्राम में से छोटी वाली डायग्राम माइनस कर दो, पीछे आपके पास वैसे ही शेडेड रीजन रह जाएगा जिसको ब्लैक कलर से आपने शेड किया हुआ है। तो आप जब इसका एरिया निकालेंगे, एरिया ऑफ अ सेगमेंट, आप लिखेंगे, यही फॉर्मूला लगाऊंगा मैं, शेडेड एरिया वाला, total area minus unshaded area. तो आप इसमें लिखेंगे एरिया ऑफ सेक्टर, सब बच्चों को समझ आनी चाहिए ये बात, ठीक है। एरिया ऑफ सेक्टर, देखें चलें आपका दिमाग नहीं काम कर रहा था, लेकिन जब सिखाने के बाद बात समझ आई कि area of sector minus area of, area of बोलो बच्चों
triangle.
triangle, area of sector minus area of triangle. दिमाग चलना चाहिए बच्चों, मैं आपसे आगे की डेरिवेशन नहीं पूछ रहा हूं, मैं ये बात पूछ रहा हूं सिर्फ, यहां तक दिमाग आपका क्या होना चाहिए, चलना चाहिए। सबका दिमाग चल रहा है ना यहां तक? ये बात समझ आई कि how to find this area of segment. पहले तो पता होना चाहिए कि सेगमेंट क्या बला थी, वो तो हमें पता चल गया, it is part of a circle या area of a circle defined by chord, जो कॉर्ड की वजह से बनता है। सेंटर की वजह से जो स्लाइस ऑफ अ सर्कल बनेगा उसके लिए स्लाइस का लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है। Slice of a circle because of the centre जो बन रहा है वो सेक्टर कहलाता है। क्या कहलाता है? सेक्टर कहलाता है। लेकिन अगर कॉर्ड की वजह से आप स्लाइस बनाएंगे या कॉर्ड की वजह से आप उसको पार्ट या उसको पार्टीशन करेंगे या तोड़ेंगे या काटेंगे तो वो सेगमेंट कहलाता है। तो जनरल फॉर्मूला ये है, एंड यहां पर भी आकर हम पूरे का पूरा फॉर्मूला इसमें पुट कर सकते हैं, यानी निकाल सकते हैं एग्जैक्ट। कोई जरूरत नहीं है रटा लगाने की, कोई जरूरत नहीं याद करने की, डिराइव करना सीखें। ये डेरिवेशन है। ये बात समझ आई सारों को कि नहीं आई कि area of sector minus area of triangle, हाँ या ना?
सब बच्चों को क्लियर हुआ? Anyone from girls even boys जिसको नहीं बात क्लियर हुई, हम इसको थोड़ा सा और डिबेट करते हैं इस पे। All good, everyone all good? Now tell me, अभी तक आप जो चीजें सीख चुके हैं वो इसमें पुट करते हैं। Do you know what is the area of sector? Do you know? आप नोट करें, ये भी मैंने याद नहीं करवाया, ये भी डिराइव ही करवाया, मैंने एनालॉजी डेवलप करवाई, मैंने एक वैसे एक रिलेशनशिप डेवलप करके बताया कि कोई भी चीज होगी ना, पार्ट ऑफ अ सर्कल भी होगा, whatever part of the circle is, if the centre is defined, तो आप उसका एंगल के हिसाब से उसको रेशियो डेवलप करना, और एरिया था तो एरिया से टोटल से मल्टीप्लाई करना। देखो मार्क्स भी ऐसे ही निकालते हो। अगर आपने अपने आप को 100% से इवेल्युएट करना था ना, तो आप क्या करते हैं, आपने नंबर लिए मिसाल के तौर पे 79 आउट ऑफ टोटल नंबर थे आपके 100। अगर आप अपने आप को जरा समझना इस बात को, अगर आप 100% के हिसाब से खुद को इवेल्युएट करेंगे कि टोटल परसेंटेज थी 100, आप इसको किससे मल्टीप्लाई कराते हैं, 100% से मल्टीप्लाई कराते हैं। ऐसा ही होता है कि नहीं? समझ आई मेरी बात? अब सोचें मिसाल के तौर पे जैसे हम रेशियोज भी करते थे कि जी Alex, Ben and Charlie shared some amount of money in the ratio फलां फलां फलां, करते थे ना हम इस तरह से। हम पूछते जी एलेक्स को कितने पैसे मिले, हम ऊपर लिखते थे किसकी रेशियो, एलेक्स की, नीचे हम लिखते थे मिसाल के तौर पे कौन सी रेशियो, टोटल रेशियो लिखते थे, मल्टीप्लाई करते थे कि जी उनके अब्बू ने टोटल कितने पैसे दिए, टोटल पैसे हम यहाँ पे लिख देते थे कि 30,000 दिए थे। एलेक्स को 30,000 में से 2 शेयर मिला था, बेन को 3 शेयर मिला था, चार्ली को 4 शेयर मिला था, तो एलेक्स को कितने पैसे मिले? हम कहते थे इनकी रेशियो क्या है, एलेक्स की गिवन रेशियो और नीचे लिखते थे हम टोटल रेशियो, मल्टीप्लाई बाय जिस भी चीज को आप कंसीडर कर रहे हैं उसके साथ टोटल के साथ। ये जनरल असूल है मैथमेटिक्स का, जनरल असूल है मैथमेटिक्स का कि कितने मेथड बना के आप अपनी वैल्यू इवैल्यूएट कर रहे होते हैं कि उसके हिसाब से मेरे कितनी चीज बन रही है, मेरा कितना परसेंटेज बन रहा है, मेरा कितना शेयर बन रहा है, मेरे कितने मार्क्स बन रहे हैं, या मेरा कितना एरिया निकल रहा है, या मेरा कितना सरकमफेरेंस निकल रहा है। हमेशा आप यहां पे किस चीज को रखते हैं, उस टोटल रियल अमाउंट को जिसको आप अपना स्टैंडर्ड स्केल मानते हैं। क्लियर हो रही है मेरी बात कि नहीं? इसीलिए हम लोग देखिए मुख्तलिफ आइडियाज इस, आइडियाज इस कॉन्सेप्ट को सपोर्ट कर रहे हैं। Not only area but the concept of percentage, but the concept of ratio, but the concept of marks. Clear हो रही है मेरी बात? And also the concept of area is also supporting the same thing.
ये बात बहुत बाद में आई थी। It was an observation, it was not a formula, it was not a formula, it was an observation. The observation which came after the word quarter, which came after the word semi. Why were we calling it quarter? Because of that particular 90 degree angle. Total angles थे 360, तो हमने कहा it is 1/4 part. So कहानी बिल्कुल पहले लेक्चरों में से निकली मेरे ख्याल है, जब मैंने आपको वो डायग्राम फ्रैक्शन वाली समझाई थी पहले लेक्चरों में, इफ यू रिमेंबर, मैंने कहा था ये जो फ्रैक्शन है ये क्या है, it is part of something. Fraction क्या समझाई थी हमने, it is part of something. अब पार्ट मैंने यूं भी समझाया था, इफ यू गाइज रिमेंबर, मुझे तो याद है, एक ये डायग्राम बनी थी और एक ऐसी सर्कल वाली डायग्राम बनी थी जिसमें मैंने यूं बनाया था, इफ यू रिमेंबर। अगर भूल गए तो नोट्स आपको याद करवाएंगे। मैंने यूं भी लिखा था, इफ यू रिमेंबर। मैंने कहा था मुझे बताएं इसमें कितने पार्ट्स शेडेड हैं, तो आपने कहा था दो, out of how much, 4 part shaded है। तो फ्रैक्शन यहां से डेवलप हुई थी, रेशियो कहां से डेवलप हुई थी, अगले स्टेप में रेशियो डेवलप होगी। सिंप्लीफाई कर दिया, रेशियो बन गई। क्या ख्याल है? बट रेशियो में एक और डेफिनेशन है, it is the comparison between two similar quantities written in simplified form, written in simplified form. Similarly इसको हमने क्या कहा था, ये क्या है, 1 by 1 part is shaded out of 3 parts. ये तो कहानी goes back to the first few lectures, it goes back to the first few lectures. So it is not the one जो कि अभी आपको पढ़ा रहा हूं after 4-5 months. No no no, ऐसी बात नहीं है, ये पुरानी कहानी चल रही है। वहां पे तो शक्ल देख के पता लग जाता है कि यार 4 पार्ट्स हैं, चारों इक्वल पार्ट्स हैं, दो को शेड किया हुआ है तो इसलिए 2/4 हो गया वो। 3 पार्ट्स हैं, तीनों सेम हैं, एक शेड कर दिया तो 1/3 बन गया। अगर मैं इसकी जो डायग्राम है वो डिफाइन ना करूं कि ये 1/3 है या व्हाटएवर, तो यहां पे हम क्या लिखेंगे फिर, हम थीटा लिखेंगे, हम बोलेंगे थीटा ओवर 360 लिखेंगे। समझ रहे हैं मेरी बात की नहीं? क्या लिखेंगे, थीटा ओवर 360। क्लियर है ये चीज? सो ये बात भी क्लियर है हमें, ये बात भी क्लियर है। Now let's put the values, now let's put the values. देखिए मैं जल्दी बिल्कुल ही नहीं कर रहा हूं। Normally I know people they just say that कि याद करें इसको। आप, अब आपके, आपकी बात है, अगर आपने कर लिया याद तो अच्छी बात है, नहीं किया तो कसूर भी आपका है। लेकिन हम इसमें वक्त क्यों लगा रहे हैं? फिर जब मैं पूछूंगा और नहीं आएगा ना तो मैं उतना ही फिर रिएक्ट भी करूंगा, मेरा रिएक्शन फिर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा इस हिसाब से। If I am taking some time, मैं यहाँ पे टाइम लगा रहा हूँ, वक्त दे रहा हूँ, आपके नोट्स क्यों चेक किए? बिकॉज आई वांट कि ये फॉर्मूलाज काम आपके लिए आसान कर रहा हूँ कि यार रटे लगा ले, मेरे लिए बहुत ही आसान है लिटरली, बिकॉज ये लर्न करने हैं फॉर्मूलाज आपने।
मैं क्या कर रहा हूं, फील कर रहे हैं कि I am trying to make formula simpler for you. मैं इस पूरे चैप्टर में, इस पूरे चैप्टर में I will try to make formula simpler, even in volumes and surface areas. जहां पे मजबूरी होगी सिर्फ वहां पे बोलूंगा, और मजबूरन यकीन जाने तीन चार पांच फॉर्मूला से ज्यादा मजबूरी नहीं है हमारी। बाकी पंद्रह बीस फॉर्मूलाज हैं वो सब डिराइव होते हैं, सबके सब डिराइव होते हैं। सो ये क्या बनेगा? Area of a sector. Area of a sector क्या है बताएं मुझे बच्चों। Theta degree over multiply by pi r. एक ये कहानी बन गई कि नहीं? एक ये बन गया। माइनस करेंगे इसमें से। एरिया ऑफ अ ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या है? Will you be using half into base into height? No. Half into side 1 into side 2 into sine of their included angle. यहां पे कौन सी दो साइड्स और इंक्लूडेड एंगल गिवन है? Half into r into r into sine of theta. Yes और no? R into r is r into 2r, शाबाश। R square, r into r is r square. Half multiply by, चले मैं r into r into sine of theta degrees, half into r into r यानी r square into sine of theta degrees. ठीक है विकास, मुझे ये लगता है कि थोड़ा सा कपड़ा अगर गीला हो ना तो हमेशा अच्छा साफ होगा, मुझे ये लगता है। साइड नोट्स लिखें। I will come towards the perimeter of this thing but after a little time. पहले जरा सा एरिया ऑफ ट्रायंगल Mensuration की निगाह में या ट्रिग्नोमेट्रिक स्मॉल ए रखना है, ठीक है ये बात कि नहीं? तीन फॉर्मूलाज लिखूंगा, तीनों के आंसर्स एक जैसे हैं। Area is equals to half multiply by, सबसे पहले b into c, b multiply by two neighbouring sides, तो एंगल कौन सा कंसीडर होगा बताओ बच्चों? ए वाला। B multiply by c multiply by sine कौन से वाला? A degrees. Yes और no? Half into b multiply by c into sine of A degrees. दूसरा तरीका क्या होगा इसका?
Half into A into C into sine of B degrees, half into A into C into sine of B degrees. ठीक है ये बात के नहीं? Half into A into B, A into B into sine of C degrees. ठीक हो गया ये? समझ आई सारों को? यहां तक कोई कंफ्यूजन है? ये तो एक्स्ट्रा नोट्स थे। अब लिखें मिसाल के तौर पे एरिया, एरिया में किसी को कोई मसला है सेगमेंट के? सेगमेंट के एरिया में मसला है? एरिया वही पार्ट है जितना ये शेड किया हुआ है। जब हम पेरीमीटर की बात करते हैं, जब हम किसकी बात करते हैं? पेरीमीटर की बात करते हैं, तो व्हाट इज पेरीमीटर? इस शेप की तरफ देखें जरा, इस शेप की तरफ देखें, ये क्या है? सेगमेंट। कितनी बाउंड्रीज है सेगमेंट में इस वक्त? कितनी बाउंड्रीज है सेगमेंट में? कितनी बताए ना? दो। कौन कौन से वाली?
एक कॉर्ड है और एक सर्कल।
नो, सरकमफेरेंस नहीं। इसका नाम जरा अपडेट करें, आर्क लेंथ है। एक है कॉर्ड और एक है आर्क लेंथ। एक है कॉर्ड और दूसरी है बच्चों, समझ आ रही है कि नहीं आ रही? एक है कॉर्ड और दूसरी है आर्क लेंथ। तो जब आप पेरीमीटर निकालेंगे, perimeter is sum of all sides, perimeter is sum of all sides. एक साइड है इसकी कौन सी वाली बताओ ना? आर्क लेंथ, और दूसरी साइड है कौन से वाली? कॉर्ड। एक है आर्क लेंथ और दूसरी है कॉर्ड। आर्क लेंथ का फॉर्मूला सीखा हुआ है कि नहीं सीखा हुआ अभी? देखें ये उधर से ही निकलेगा, ये वही जो यहां पे जो एंगल बनता है दैट इज थीटा डिग्री वाला, सही है ना? तो कितना बनेगा ये बच्चों? Theta degree over 360 degree multiply by 2 pi r, ये एक बात हो गई, प्लस कॉर्ड। अब chord in fact it is the third side of the triangle. Chord is the third side of the triangle, and if you know this side, if you know this side, that is known as radius. If you know this side, that is known as radius, and you know the angle, you can find the third side using cosine rule. You can find the third side using cosine rule, but we will study it in the trigonometry part later. ठीक है, हम यहां पे लिख लेते हैं, we can find chord by using cosine rule.
Sir हम इसमें साइन रूल इस्तेमाल कर सकते
<clears throat> कौन सा वाला? Not right now, not right now. Depends on the question, but it is, uh, the best solution right now is using cosine rule. Cosine rule, that is what we will study in trigonometry. That is what we will study in trigonometry. We'll study later. हम इसको बाद में पढ़ेंगे। लास्ट शेप जो कि सर्कल के साथ एसोसिएट कर रही है, वो उसका फॉर्मूला आप लोगों ने मुझे बताना है। अब अब इतनी मुझे लगता है कि आपके अंदर कि नहीं, कुछ लोगों ने कुछ किताबों में बच्चों को बोला है इसको रटा लगाएं, पाई कॉमन लेते हैं और कैपिटल आर स्क्वायर माइनस, ये फॉर्मूला हमने याद नहीं किया, हमने तो डिराइव किया। यहां तक तवज्जो रखें, तो जो दिल करे आप यूज कर सकते हैं। यानी कि ये एक और न्यू शेप आ रही है, आई होप ये बात आपको समझ आ गई। ठीक है, इसका पेरीमीटर, इसका पेरीमीटर क्या होगा? Sum of all sides, sides तो नहीं है लेकिन बाउंड्रीज तो है ना, तो फॉर्मूला तो वही रहेगा, सम ऑफ ऑल बाउंड्रीज। तो दो बाउंड्री हैं इसकी, आउटर सर्कमफेरेंस और, तो outer circumference 2 pi capital R plus inner circle is 2 pi small r. या इसको आप एक और तर्ज में लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे? <clears throat> बात समझ आई कि नहीं आई बच्चों? सबको समझ आ गई है? मुश्किल तो नहीं है ना? ऑनेस्टली एक मैं डायग्राम बनाता हूं, ये घर से करनी है अब आपने, विदाउट हेल्पिंग योर फ्रेंड्स।
ये एंगल है जी इसका थीटा, सुने, O A B C and D. ये क्या बना दिया मैंने? कॉन्सेंट्रिक सर्कल का क्या कर दिया? स्लाइस कर दिया। कॉन्सेंट्रिक सर्कल का स्लाइस कर दिया मैंने। समझ आ रही है कि नहीं? यहां वाला ओ बी क्या है? Small R. O A B क्या होगा? Small R. ओ डी क्या है और ओ सी क्या है? इसका सरकमफेरेंस भी, सॉरी पेरीमीटर भी निकालना है और एरिया भी निकालना है। निकाल लेंगे। Do not discuss it with anyone, try to come with your own answer, right और रॉन्ग।